Hello everyone, welcome to my YouTube channel MechEngg Talks. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको NHPC का form step to step fill करना सिखाऊंगा। आपको मैं लाइव फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा, जिससे कि आप जब फॉर्म फिल करें तो आपको फॉर्म फिल करने में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। हम यहाँ पे द-, मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो बना के अपडेट किया था कि NHPC में जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी आई है। सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल वाले इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगर आपने डिप्लोमा फुल टाइम किया है तो आप बिल्कुल इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। तो इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक मैं आपको अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, नहीं तो आप गूगल पे जाके NHPC careers type करेंगे तो आपके सामने ये विंडो ओपन होकर आ जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे कैरियर सेक्शन में जाना है। जब आप कैरियर सेक्शन में जाएंगे तो आपको ये सेकंड वाला एडवर्टीजमेंट मिल जाएगा, advertisement for recruitment for the post of junior engineer civil, electrical and mechanical. आपको यहाँ पे click here for online application वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नई विंडो ओपन होके आएगी। उसमें कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं, उसे आपको रीड करना है। आप देख सकते हैं आपको जो फॉर्म फिल करने की डेट है वो 1 सितंबर से स्टार्ट हो गया था और आपकी जो लास्ट डेट है वो थर्टी ऑफ सितंबर है, ठीक है। आपको इस फॉर्म को फिल करने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है, आपको अपनी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर्सनल होना चाहिए। आपका personal and educational qualification details, आपको हाई स्कूल की मार्कशीट लगेगी एज डीओबी प्रूफ आपका। आपकी जो फॉर्म को फिल करने की फ़ीस है वो ढाई सौ रुपये है और जो बच्चे एस सी एस टी के बच्चे हैं उनके लिए कोई फ़ीस नहीं रखी गई है। आपको इसमें अपनी फ़ोटोग्राफ अपलोड करनी है जो नई 3 वीक्स ओल्ड नहीं होनी चाहिए और जेपीईजी फॉर्मेट में होनी चाहिए। आपको अपना सिग्नेचर अपलोड करना है, ब्लैक इंक से करना है, आप ध्यान रखिएगा आपका सिग्नेचर यहाँ पे ब्लैक इंक से होना चाहिए, ठीक है, और वो भी आपका जेपीईजी फॉर्मेट रहेगा। आगे हम फॉर्म जब फिल करेंगे तो मैं आपको हर एक डॉक्यूमेंट्स का साइज ही बताऊंगा कि आपको किस साइज लिमिट में डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है, ठीक है। आपको नीचे आना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो फॉर्म फिल करने का प्रोसेस है वो 2 स्टेप में है। पहला स्टेप आपको जो है अपना रजिस्ट्रेशन करना है। आपको एक एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर मिलेगा, उसे आपको संभाल के रखना है ताकि जब आप सेकंड टाइम लॉगिन करेंगे तो आप उसी एप्लीकेशन नंबर को डाल के ही आप लॉगिन कर पाएंगे, ठीक है। तो ये आपका स्टेप सेकंड होगा। जब आपको री लॉगिन करना है, पर्सनल डिटेल फिल करनी है, क्वालिफिकेशन डिटेल्स फिल करनी है, अपलोड करना है डॉक्यूमेंट्स आपका और ऑनलाइन फ़ीस पेमेंट करनी है अगर आप एप्लीकेबल हैं फ़ीस पेमेंट करने के लिए। अगर आप एस सी एस टी के बच्चे हैं तो आपको फ़ीस पेमेंट नहीं करनी है, ठीक है। और आप, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इनकी ऑफिशियल ईमेल आईडी पे यहाँ पे इनको आप मेल करके और या तो इनको आप डायरेक्ट फ़ोन करके इनसे आप बात कर सकते हैं, ठीक है। चलिए हम फॉर्म को फिल करते हैं कि क्या क्या प्रोसीजर है फॉर्म को फिल करने के लिए। पहले आपको एग्री वाले ऑप्शन पे यहाँ टिक करना पड़ेगा। इसके बाद टिक करने के बाद अगर आप फ्रेश फॉर्म भर रहे हैं तो आपको यहाँ प्रोसीड टू रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। और अगर आपने ऑलरेडी अपना रजिस्टर कर लिया है तो आपको यहाँ पे ऑलरेडी रजिस्टर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो हम प्रोसीड टू रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपने फॉर्म को फ्रेश स्टार्ट कर रहे हैं, कैसे फिल करना है। तो जब आप इसको फॉर्म फिल करेंगे तो आपके सामने एक पॉपअप विंडो ओपन होकर आएगी जिसमें लिखा आएगा कि आप कौन कौन से ब्राउज़र पे फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो इस विंडो को हम क्लोज कर देते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या पर्सनल डिटेल मांग रहा है जब हमें फॉर्म फिल करना है, ठीक है। देखिए पहले इसमें है कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। तो आप जिस पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर रहे हैं आप उस पर क्लिक कर लीजिएगा। हम यहाँ पे जो है जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना नाम लिखना है जैसा कि आपका हाई स्कूल में था। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा कोड डाल के सबमिट वाले बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ जाना है, ठीक है। चलिए हम इस इन डिटेल्स को फिल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने अपना सारा डिटेल फिल कर लिया है। अब हम यहाँ पे सबमिट वाले बटन पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। उससे पहले जब आप यहाँ सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको एक इन्फॉर्मेशन शो करेगा कि आपने जो फॉर्म अभी जो आपने डिटेल्स फिल किया है उसको आप आगे फर्दर चेंज नहीं कर सकते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ एक बार आप लोग इसको जाकर दोबारा चेक करिएगा, उसके बाद ही सबमिट करिएगा, ठीक है। तो यहाँ हमने जो डिटेल्स भरा है वो सब सही भरा है। यहाँ पे हम ओके वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। ओके वाले बटन पर क्लिक करते ही आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा और आपके सामने एक ऐसी विंडो ओपन होकर आ जाएगी। तो ये आपका स्टेप वन फॉर्म पूरा कंप्लीट हो गया, ठीक है। स्टेप वन में क्या क्या था, आपको एक एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर मिल गया, तो ये आपका जो है एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर है, ठीक है। इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा ताकि जब आप फर्दर फॉर्म फिल करें तो आपको इससे हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो ये आपका स्टेप वन कंप्लीट हो गया है। अब इसमें स्टेप टू में हम क्या करेंगे, स्टेप टू में करने के लिए आपको click here to fill application form पर क्लिक करना है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस वाले ऑप्शन के अंदर आपसे पूरी डिटेल मांगेगा, ठीक है। तो हम चलिए अपना स्टेप टू स्टार्ट करते हैं। तो हम स्टेप टू के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे, click here to fill application form. उसके बाद विंडो अपलोड होगी और आपके सामने पूरा डिटेल फिल करने के लिए आ जाएगा कि आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है और आपका मार्कशीट अपलोड करने वाला सब आपको इसी स्टेप टू में करना है, ठीक है। तो हमने जो है यहाँ पे आपका ऑलरेडी सीक्वेंस नंबर फिल होके आ गया है, आपकी ब्रांच फिल होके आ गई है। यहाँ पे आपको अपना जेंडर भरना है। उसके बाद आपको जो जो सेंटर चूज़ करना है, आपको चार ऑप्शन मिलेगा सेंटर चूज़ करने के लिए। तो आपको चारों ऑप्शन में अपने सेंटर चूज़ कर लेना है। आपको अपनी कैटेगरी फिल करनी है, आपको अपना डीओबी फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको येस नो फिल करना है। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो येस या नो करना है। अगर आप एक्स सर्विसमैन हो तो येस या नो करना है। अगर आप एम्प्लॉयड हैं गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में तो येस या नो करना है। और यहाँ पे अगर आप जम्मू एंड कश्मीर के डोमिसाइल रह चुके हैं इस डेट के बीच में तो आपको यहाँ पे येस या नो करना है। तो हम इन सब ऑप्शन को नो कर लेते हैं और चलिए इन सब डिटेल को हम फिल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ अपना पूरा डिटेल फिल कर लिया है। पूरा डिटेल फिल करने के बाद आपको यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जब आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आएगा डाटा सेव्ड सक्सेसफुली, तो आपका डाटा पूरा सेव हो चुका है, ठीक है। अब क्या फिल करना है आपको, अब आपको यहाँ पे फादर्स नेम फिल करना है, मदर्स नेम फिल करना है, अपना मैरिटल स्टेटस फिल करना है, मैरिड है कि अनमैरिड है, और आपको नेशनैलिटी इंडियन ही रहने देना है, ठीक है। तो उसके बाद इसको, इसके बाद आपको नीचे आएंगे आप तो आपको दिखेगा क्या, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना प्रेजेंट एड्रेस फिल करना है और परमानेंट एड्रेस फिल करना है। अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम रहेगा तो आपको यहाँ पे येस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। चलिए हम इन सब डिटेल्स को फिल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स हमने पूरा डिटेल फिल कर लिया है। अब हम जो है सेव एंड नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। जब आप सेव एंड नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक विंडो ओपन होकर आएगी कि आपका डाटा सक्सेसफुली सेव हो गया है। तो आपको ओके कर देना है। उसके बाद आपको आपका टेंथ का डिटेल फिल करना है, ट्वेल्थ का डिटेल फिल करना है। और यहाँ पे फ्रेंड्स एक कन्फ्यूज़न ये है कि यहाँ पे इन्होंने लिखा है अंडर ग्रेजुएट डिग्री या डिप्लोमा। तो फ्रेंड्स जो इनका नोटिफिकेशन है वहाँ पे इन्होंने पूरा डिप्लोमा लिखा हुआ है कि फुल डिप्लोमा तीन थ्री इयर्स का आपके पास, तभी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। बट यहाँ पे जो इन्होंने अंडर ग्रेजुएट डिग्री लिख दिया है तो इससे कन्फ्यूजन बच्चों में बहुत है। तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी ईमेल कर दिया है, देखते हैं वहाँ से क्या रिप्लाई आता है। तो उसमें मैं एक सेपरेट वीडियो अपलोड कर दूंगा कि क्या डिग्री वाले बच्चे इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं कि नहीं। तो उसके लिए आप परेशान मत होइए, मैंने ऑलरेडी इसके लिए मेल कर दिया है, देखते हैं क्या उनका रिप्लाई आता है। उसके बाद ही मैं आपको एक सेपरेट वीडियो बना के दूँगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपने पीजी किया हुआ तो आप इसका डिटेल यहाँ फिल करिए। अगर आपके पास देखिए यहाँ पे एक मेन बात क्या है, आपने ऑटोकैड सीखा हो या ना सीखा हो, यहाँ पे आपको यस करना है, ठीक है। Do you have knowledge of AutoCAD, आपको यहाँ पे यस करना है। अगर आप यहाँ नो कर देंगे तो हो सकता है आपको प्रॉब्लम हो जाए। तो फ्रेंड ऑटोकैड कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, आप ईजिली उसको सीख सकते हैं। तो ऑटोकैड के लिए बहुत सारे वीडियोज़ हैं, मैं भी आप लोगों के लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं मैक्सिमम से मैक्सिमम नॉलेज आपको देने की पूरी कोशिश करूँगा ऑटोकैड से रिलेटेड, ठीक है। तो आपको यहाँ पे यस फिल कर देना है क्योंकि इसमें इंटरव्यू फ्रेंड्स नहीं होना है, इसमें जो होगा आपका रिटर्न पेपर ही होना है, ठीक है। उसके बाद अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो आपको यहाँ पे वो एक्सपीरियंस फिल कर देना है। यहाँ पे ऐड न्यू रो पे क्लिक करके आपको अपना एक्सपीरियंस फिल कर देना है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स जो अपनी ये पूरी डिटेल्स है इसको हम फिल कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या करना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ हमने पूरी डिटेल फिल कर ली है। अब आपको यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ना है, ठीक है। तो जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा डाटा सेव सक्सेसफुली, इसको आपको ओके कर देना है। अब देखिए यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि आपको ढाई सौ रुपये फीस पेमेंट करना है। उससे पहले आपको ये कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, जैसे कि आपकी फ़ोटो, आपका सिग्नेचर, आपका हाई स्कूल का सर्टिफिकेट मतलब मैट्रिकुलेशन, आपका यूजी सर्टिफिकेट मतलब आपको डिप्लोमा का सर्टिफिकेट अपलोड करना है, और आपको यहाँ पे अपना कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको इस कैप्चा कोड को डाल के आपको एग्री बटन पर क्लिक करके यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। तो चलिए हम इन सब डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं इसमें हम। तो फ्रेंड जो आपको फ़ोटो अपलोड करनी है उसकी मैक्सिमम साइज जो है हंड्रेड के बी होनी चाहिए और ओनली जे and JP JPG format में ही आपको अपनी फ़ोटो अपलोड करनी है, ठीक है। अगर हम बात करें आपका स्कैन सिग्नेचर का, तो जो आपको स्कैन सिग्नेचर अपलोड करना है उसकी फ़ोटो 100 के बी मैक्सिमम साइज़ होनी चाहिए, वो फिर आपकी जेपीईजी और जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। अगर हम बात करें आपका हाई स्कूल सर्टिफिकेट का, तो इसका जो साइज़ है आपका वो भी आपका उसमें लिखा हुआ है maximum one K B only P D F, J P E G and J P G, मतलब आप इसमें पीडीएफ भी अपलोड कर सकते हैं और जेपीईजी फॉर्मेट में भी आप इसको अपलोड कर सकते हैं। उसकी साइज़ जो है मैक्सिमम वन एम बी होनी चाहिए। अगर आपको अपना डिप्लोमा का सर्टिफिकेट अपलोड करना है तो उसकी मैक्सिमम साइज़ जो है वन एम बी है, वो उसमें भी आपको पीडीएफ जेपीईजी का ऑप्शन मिलता है। और अगर आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना है तो उस केस में भी आपको ओनली पीडीएफ जेपीजी फॉर्मेट में ही अपलोड करना है और इसकी मैक्सिमम साइज़ जो है वन एम बी होनी चाहिए। तो ये आपको डॉक्यूमेंट से रिलेटेड मैंने इन्फॉर्मेशन दे दी है कि आपको डॉक्यूमेंट से रिलेटेड क्या क्या चीज़ें और कितनी साइज़ में अपलोड करना है। तो चलिए हम इसको एक बार अपलोड कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको आगे ले चलते हैं वीडियो में कि आपको उसके बाद क्या स्टेप फॉलो करना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने पूरे अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर लिए, सक्सेसफुली हमारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो चुके हैं। अब हम यहाँ पे इसको कैप्चा कोड को फिल कर लेते हैं। तो यहाँ हमने अपना कैप्चा कोड फिल कर लिया है। अब यहाँ पे आपको प्रीव्यू वाले बटन में क्लिक करना है और एक बार आपको अपनी सब डिटेल्स को मैच कर लेनी है। तो यहाँ पे मेरा सब डिटेल जो मैंने फिल किया वो सब मेरे लिए सही है, तो हम यहाँ पे सबमिट वाले बटन में क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सबमिट वाले बटन में क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आएगा are you sure want to submit, yes okay करना है आपको यहाँ पे। उसके बाद आपका फॉर्म फ्रेंड सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा, बट उसके बाद आपको आपकी एप्लीकेशन फ़ीस का पेमेंट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका फॉर्म सबमिट होने के बाद एक ऐसी विंडो ओपन होकर आएगी, आपको यहाँ पे जो है एग्री वाले बटन में क्लिक कर देना है। तो आप एग्री वाले बटन में क्लिक करके आगे बढ़ना है आपको। तो आप जब एग्री वाले बटन में क्लिक करेंगे तो आपको सामने ये एक विंडो ओपन होकर आएगी और आपको ये पेमेंट करने की विंडो पे लेके जाएगा, जिससे कि आप अपनी एप्लीकेशन फ़ीस को पेमेंट कर सकते हैं। बट अभी यहाँ पे इनकी जो पेमेंट वाली वेबसाइट है वो अभी चल नहीं रही, क्योंकि अभी कल ही फॉर्म एक्टिवेट हुआ है। तो आपको डरना नहीं है, आपको थोड़ी देर वेट करना है। अगर फिर भी नहीं खुलता है तो आपको यहाँ से बैक हो जाना है और फिर से आपको एक ट्वेंटी फोर आवर्स बाद फिर से आपको लॉगिन करना है और उसके बाद आपका फ़ीस का पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। तो जब मैं आपका फ़ीस पेमेंट करूँगा तो आपको मैं उसका एक सेपरेट वीडियो बना के अपलोड कर दूँगा। अभी आपको अपना फॉर्म को प्रीव्यू करके एक बार देख लेना है कि आपका फॉर्म में जो आपने डिटेल्स भरा है वो सब सही है कि नहीं, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.